तो दोस्तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यह हमने ladies paint cutting की है, तो आज के इस वीडियो में हम आपको ladies paint की cutting सिखाने वाले हैं, तो अगर आप इस वीडियो पूरा देख लेंगे और बिल्कुल भी cut करके नहीं देखेंगे, तो आप इस वीडियो को देखकर किसी भी size की paint trouser cutting कर प पर हम paper की उपर cutting कर रहा है, तो हम single paper की उपर cutting करके दिखाएंगे, तो देखें सबसे पहले हम lamba का इनिसान लगाएंगे, तो हमने lamba का इनिसान लगाने के लिए inch tape को 1 inch उपर निकाल दिया है, तो हम 1 inch इसली उपर निकालते हैं, क्योंकि 1.5 inch का belt लगता है, और 1.5 inch लगाना है, उसके बाद हमने महरी में fold करने के लिए छोड़ना है, तो हम यहाँ पर 2.5 inch एक्टा रख सकते हैं, तो मैं यहाँ पर 2 inch बढ़ा का रख रहा हूँ, यह देखें, तो 34 inch यह लंबाई का निसान हो गया, और 2 inch हमने बढ़ा का निसान लगा दिया है, उसके बाद अब बात आती है, आसन यानि लटक की, तो अब हमने क्या करना है, इंची टेप को एक inch नीचे कर लेना है, यानि इस कपड़े के बराबर से कर लेना है, इंची टेप को उपर नहीं निकालना है, तो देखें, आसन का निसान लगाने के लिए हमको hip की नापकी ज़रूरत और बढ़ा देना है, यानि half inch और पिलच कर देना है, तो जैसे कि 38 inch का चोथा ही भाग 9 inch होता है, तो हमने आदा inch और बढ़ा दिया तो हो गया, 10 inch यानि 10 inch, देखें हमने ये 10 inch का निसान लगा दिया, उसके बाद हम इन mark को state कर देते हैं पहले, तो यहाँ पर हमने shape scale रखन फिर उसके बाद हमने क्या करना है, उसके बाद हमने यहाँ पर कमर का निसान लगाना है, तो जैसे कि इसकी कमर 36 inch है, तो हमने 36 inch का 4th part करना है, यानि 4th ही भाग करना है, तो 36 का 4th part बनता है 9 inch यानि 9 inch, ठीक है, तो हमने क्या करना है, यहाँ पर 1 inch और राइट कर देना है, क इसके बाद हमने एक इंच और जोड़ना है, जो हम डौट के लिए रखेंगे, जो हम प्लेट्स डालते हैं, तो हमने यहां पर देखे, ग्यारा इंच का निसान लगा दिया, ठीक है, हमने यहां से यहां तक नापकर चेक कर लेना है तो इस निसान से लेकर यहां तक आ रहा है 11 इंच तो हमने क्या करना है यहां से इंच चीटेप रखना है किनारा छोड़कर तो यहां से यहां तक यतना भी आ रहा है उसके लिए हमने थाई पर 3 इंच बढ़ा कर लगाना है तो जैसे कि यहाँ पर उपर 11 इंच आ रहा है तो हमने 3 इंच बढ़ा दिया तो हो गया 14 इंच अगर आप चाहिए यहाँ के साब से 3 इंच भी बढ़ा सकती है अगर आप loose paint पहनना चाहते हैं और medium fitting के लिए आप 3 इंच बढ़ा कर रखेंगे ठीक है तो हम यहाँ पर यह निसान लगा रहा है यहाँ से यहाँ बैक निसान डियल इंच का हो गया उसके बाद हमने इस निसान से इस निसान को मिला देना है उसके बाद हमने फिर से यहाँ पर चेक करना है तो यहाँ से यहाँ तक total कितना आ रहा है 11 इंच तो हमने इसका हाप कर लेना है तो 11 का हाप होता है 5 इंच तो आपका जितना भी आ रहा है आप यहाँ से यहाँ तक हाप कर लेंगे उसके बाद हम इस तरह से सीधा नीचे के लिए निसान लगाएंगे ये देखें ये हमारी डोट से रहेगी तो हम ये निसान लगाएंगे करीब 4 एंच का ये देखें उसके बाद हमने क्या करना है इस तरह से ये हमने मार्जन लेना है आदा एंच इधर के लिए और आदा एंच इधर के लिए उसके बाद हमने यहां से शेप बनाना है, यह देखें, उसके बाद हम यहां से चेक करेंगे, यहां से यहां तक टोटल कितना आ रहा है, तो आप इस निसान से लेकर यहां तक नापेंगे, जहां तक आपका किनारा है, बहां तक आप नाप लीजिए, जितना भी आ रहा है, उ सीधा करेंगे यह हाप सेंटर है यह ही इसकी क्रीज रहेगी तो आप जिसे कि हम ने इसकी मोरी रखनी है 14 इंच ठीक है तो हमने क्या करना है 14 का फोर्थ के लिए 3.5 इंच के एक निसान लगाना है ये देखे और हमने इस निसान से इदर के लिए 5.5 इंच के एक निसान लगाना है तो आब हमगे पर देखेंगे टोटल कितना हो गया, तो ये अब हो गया 7 इंच, तो देखेंगे ये महोरी का half हो गया, नहीं सारा मार्जर्जर इसी मेरेड है, उसके बाद हमने क्या करना है, आसन वाले को महोरी वाले से मिला देना है, उसके बाद हम थोड़ा सा तर्शा करेंगे तर के यहां पर हमने half inch यानि half inch यहां से down करना है कुछ इस तरह से और जो हमने beat center का निसान लगाया है यह वाला इस निसान से scale को रखेंगे और यहां से रखेंगे और हम cross mark लगाएंगे इस तरह से यह देखेंगे तो देखें फ्रेंट सैट की marking हो गई है अब हमने इसकी cutting कर लेना है तो दोस्तो मैं हूँ अकील खान और आप देख रहे हैं अकील फसेंड डिजैनर अगर आपको यह वीडियो थोड़ा साइब इच्छा लगे तो आप इस वीडियो को like and share कर सकते हैं अगर आप चैनल पर तो देखें हमारा फ्रेंट कट चुका है अब हम बैक cutting करेंगे इस तरह से हम इस कपड़ को घुमाएंगे तो देखें हम फ्रेंट को बैक के ऊपर इस तरह से रखेंगे हमने यहां से चेक करना है यहां से बरावर होना चाहिए तो देख सकते हैं हमने इस तरह से फ्रेंट क की कटिंग की थी इसके बरावर से रखना है इस तरह से यह देखें बिल्कुल सीधा रखना है उसके बाद हमने यह मार्क कर दिना उपर के लिए इस तरह से अगर आप थोड़ा लूज रखना चाहते हैं तो आप इस निसान के साब से और आदा इच आगे के लिए निसान लगा सकते हैं उसके बाद यह जो हमने फ्रेंट की कटिंग की थी जो यहां से हमने फ्रेंट साइड को डाउन किया है यहां से हमने मेजर में टेप को रखना है और यहां से हमने डाई इंच का निसान लगाना है तो अब देखिए मीडियूम साइज के लिए हमने इस निसान डाई इंच का लगाना है अगर मीडियूम से थोड़ा ज़ादा है तो आप 3 इंच का निसाल लगाएंगे अगर ज़्यादा है भी साइज है तो आप 3 या 4 इंच का भी लगा सकते हैं यहां से यह देखें जो फ्रंट की कटिंग की गई है यहां से हमने इसके लिए बराबर रखना है फिर उसके बाद हमने यहां से 2 इंच उपर के लिए और यहां से हमने करीब 7 इंच आगे के लिए इस तरह से एक राउंड शेप बनाना है इस तरह से उसके बाद हमने यह जो लंबाए के निसाल लगाया था यहां से स्केल को रखेंगे बराबर और हमने इस तरह से उसके बाद हमने इस मार्क को इधर भी उठा देना है इस तरह से थोड़ा आगे तक ये देखें उसके बाद हमने यहां से देड़ इंच आगे के लिए निसान लगाना है उसके बाद हमने shape scale लगना है थाई बाले को मोहरी बाले से मिला देना है इस तरह से ये देखें उसके बाद हमने थोड़ा तिर्चा करना है तो अगर आप भी इस formula से cutting करेंगे तो आपकी pen भी बहुत ही सांदार fitting में आएगी सारा margin इसी में add है अब आपको कुछ भी नहीं करना है इनी mark से cutting कर देना है तो दोस्तों देख सकते हैं front और back दोनों cutting हो चुके हैं दोते हैं next video में thanks for watching this video